नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे में आपका तेह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे ताकि इस बरसात न खराब हो आपके बालों की सेहत ये टिप्स हैं कारगव के बारे में इस वीडियो को लास्ट तक देखें लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मट से आएं बालों के स्वास्थ्य को बरबाद कर डालती हैं लेकिन इन टिप्स को अपना कर आप अपने बालों को रख सकते हैं बिलकुल मुलायम और चमकतार रात में एक चम्मच मेथी भिगो दें सुबह पीस कर इसमें दही और नीबू का रस मिलाकर सिर पर 10-15 मिनट लगाएं फिर थंडे पानी से धोकर कुछ देर तौलिये को लपेटे रखें ध्यान रखें कभी गीले बालों पर कंगी न चलाएं चाई की पत्ती वाले उबले इसमें नीबू का रस मिलाकर धार बनाकर बालों में डालें इससे बालों में चमक तो आएगी है साथ ही बाल मुलायम भी बनेंगे बालों का जड़ना भी इससे कम होगा बालों की खोई चमक पाने के लिए शहेद का इस्तेमाल करें इससे न केवल बालों में चमक आती है ब बालों को खुले तो तुरंत कंगी न करे। उन्हें हलका सूखने दे। बालों के लिए एलोवेरा भी बहुत फायदेमंद है। ये बालों के रूखेपन को खत्म कर उनमें नमी भरता है। इसमें मौझूद एंटियोकसीडेंट्स और विटामिन बालों को पोशन देने का का करना ना भूलें। और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटिट कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूले, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए है या अभी तक हमारा यूट चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर ले क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही। महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नम्सकार दोस्तों।